कानपूर में 3 जून को जुम्मे की नवास के बाद हुई हिंसा को लेकर पुलिस अलर्ट होने के साथ बैक फुट पर भी है 300 से जादा उपद्रवियों की फोटो होने के बाद भी पुलिस नया पोस्टर नहीं जारी कर रही है आपको बता दे कि पहले पोस्टर में वांचित आरोपियों की सिनाखत होने के बाद भी गिरफतारी नहीं कर पा रही है तो वहीं मुस्लिम इलाके में पुलिस दबिस भी नहीं दे रही है करीब 15 दिन से एक भी पत्थरवाज गिरफतार नहीं हुआ हाला कि जॉइंट पुलिस कमिशनर आनंद प्रकास्तिवारी ने बताया कि पुलिस ने 40 उपद्रवियों का पोस्टर हिंसा के बाद जारी किया था पोस्टर के सभी उपद्रवियों को गिरफतार करने का प्रयास भी किया जा रहा है पहले पोस्टर में शामिल सभी आरोपियों की गिरफतारी होने के बाद दूसरा पोस्टर जारी किया जाएगा आपको बता दे कि कानपुर में तीन जुन को भी हिंसा की आग अभी तक बुझी नहीं है इलाके में तनाव को देखते हुए दो बटालियन P.S.C. स्थाई रूप से तैनात कर दी गई है इसके साथ ही चप्पे चप्पे पर पुलिस फोर्स चराहे पे लगे CCTV कैमरे और ड्रोन से इलाकों की निगरानी की जा रही है अब सिर्फ हिंसा में शामिल बड़े माफियों के खिलाफ ही कारवाही की जा रही है बिरो रिपोर्ट आई पियन